Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे class 10th math chapter 11 exercise 11.2 के आगे के क्वेश्चन। इससे पहले वाली वीडियो में हम कवर कर चुके हैं क्वेश्चन नंबर 1 to 5। अब हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 6 से। यदि अभी तक आपने इंट्रोडक्शन और क्वेश्चन नंबर 1 to 5 नहीं देखी है तो सबसे पहले जाकर आप इंट्रोडक्शन देखें, उसके बाद आप क्वेश्चन से स्टार्ट करें, उसके बाद आप आगे की वीडियोस को स्टार्ट करें। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या दिया गया है, a chord of a circle of radius 15 centimetre subtend an angle of 60 degree at the centre. देखो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, हमारे पास एक सर्किल है, ठीक है, और जिसमें क्या हमारी कोड है वो कोड सबस्टेंड कर रही एंगल कितने डिग्री का, 60 डिग्री का, वो भी किस पे, सेंटर पर। सबस्टेंड का मतलब होता है एंगल बिटवीन। मैं इससे पहले वाली वीडियो में बता चुका हूं क्या होता है angle between two lines at a point. जो हमारी कोड है वो सस्पेंड का मतलब होता है वो एंगल बना रही है, कहां से, सेंटर से बना रही है। कितने डिग्री का बना रही है, 60 डिग्री का बना रही है, और क्या दो लाइंस के बीच में बना रही है, और दो लाइंस कौन सी हमारी ये जो किसका काम कर रही है, रेडियस का काम कर रही है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ये कितनी है, 15 सेंटीमीटर, ये भी हो जाएगी हमारी 15 सेंटीमीटर। और आगे क्या बोला गया, find the area of corresponding minor and major segment of a circle. हमारे लिए माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट का एरिया बताना है। सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए माइनर सेगमेंट क्या होता है और मेजर सेगमेंट क्या होता है, इसलिए कहा है आप सबसे पहले जाकर इंट्रोडक्शन देखें। तो देखो ये हमारा सर्किल है, अब सर्किल में ये छोटा पार्ट दिखाई दे रहा है ना, कॉर्ड के बीच में बना हुआ, तो इसको बोलते हैं माइनर सेगमेंट, ठीक है। और ये जो ऊपर होगा वो मेजर सेगमेंट होगा, ये माइनर है, ये मेजर है, ठीक है। तो हमें ये वाला एरिया फाइंड करना है, तो इसको किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। देखो ये हमारा पूरा एक तरीके, ये हमारा क्या पूरा सेक्टर है, ये सेक्टर है ए बी सी, ठीक है। ये हमने अपने ट्रायंगल को नाम दे दी। और ये जो पूरा ट्रायंगल दिख रहा है ये इस तरीके से, ये हमारा कैसा है, ये ट्रायंगल है, और नीचे ये देखो यदि हम इस ट्रायंगल को गायब कर दें तो ये हमारा अकेला माइनस सेक्टर माइनस करेगा। तो हम यदि पूरे सेक्टर में से, ये पूरे सेक्टर में से क्या कर दें, ये पूरे सेक्टर में से हम ये ट्रायंगल माइनस कर दें तो हमको क्या मिल जाएगा, माइनर सेगमेंट मिल जाएगा। तो हम लेकर सॉल्यूशन में यहां डालेंगे solution area of minor, area of, यहां पे लिखेंगे area of minor segment, minor segment, area of minor segment. देखो माइनर सेगमेंट मतलब एरिया ऑफ सेक्टर, हम 10 सबसे पहले डालेंगे यहाँ पे एरिया ऑफ सेक्टर और माइनस क्या कर दें, एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल हमारा AOB minus कर देंगे। अब सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए हमें यहाँ पे कौन सा ट्रायंगल बनने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहां पर डालना इन ट्रायंगल AOB, ठीक है, हम AOB triangle डाला। अब AOB triangle में देखो हमारे AO और BO आपस में इक्वल है, AO और BO both same, या लिखेंगे बोथ रेडियाई, ठीक है, ये हमारी कैसी बोथ रेडियाई है, तो वो दोनों सेम है। यदि ये दोनों साइड सेम है तो इनके अपोजिट एंगल भी कैसे होंगे, सेम। तो इसके अपोजिट एंगल ये वाला, इसको हमने दे दी एंगल 1, और इसके अपोजिट में एंगल हो जाएगा हमारा 2, मतलब OA के अपोजिट में हमारा एंगल कौन सा है, एंगल 1 है, और OB के इक्वल में कैसा है, 2 है। रीजन दे देंगे if side are equal then क्या हो जाएगा, opposite angles also equal, also equal. यदि ये हमारे आपस में दोनों इक्वल हैं तो हम इसको भी हम x मान लेते हैं और इसको भी हमने x मान लिया, ताकि हमें तो पता तो चले। यदि हमारे एंगल सेम आ गए तो हम ये बोल देंगे ये हमारा कौन सा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसलिए ये हम सब कुछ कर रहे हैं। तो हम लिखेंगे angle x plus angle x angle 60 degree is equal to 180 degree. यहाँ लिखेंगे sum angle sum property, angle sum property, हम यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज कर देंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा 2x is equal to में 180 माइनस 60 डिग्री। अब 180 में से 60 डिग्री को माइनस करेंगे तो हमारा 20 डिग्री आएगा। अब 2x को एज it is, इसको कैंसिल करेंगे तो x की वैल्यू हमारी कितनी आ रही, 60 डिग्री। यदि इस देखो ये भी x है, ये भी x है, तो मतलब कि ये भी हमारा 60 डिग्री है, ये भी 60 डिग्री है। यदि दोनों ये सभी 60 डिग्री है तो इसका मतलब क्या है, सभी एंगल सेम आ रहा है, तो क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो हम यहाँ पे बता देंगे ये कौन सा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो बस थीटा अपॉन में 360 इंटू पाई are square. सबसे पहले तो हम इस फॉर्मूले को, अब यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल, कौन से एरिया की बात कर जाइए, equilateral area of triangle, equilateral triangle है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, √3 अपॉन में 4 और यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब का साइड का स्क्वायर, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, 60 डिग्री, और यहाँ पे लिखेंगे 360 इंटू पाई। देखो पाई की वैल्यू हमारे लिए ये यूज करना है, तो हम यहाँ लिखेंगे 3.14 इंटू रेडियस कितनी दी है, 15 इंटू में 15 माइनस, अब √3 की जगह भी हमको ये सेम यूज करना है, 1.72 अपॉन में 4, और ए साइड का स्क्वायर कितना दिए, ट्रायंगल की साइड क्या होंगी सभी सभी 15, तो हम लिखेंगे 15 इंटू में 15। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, 1 0 से 1 0 कैंसिल, 6, और यहाँ पे क्या बचेगा, 6 बन जाएगा। और इसको और कैंसिल करते हैं, 2 से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे 2 से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा, सॉरी 3 से कैंसिल किया तो यहाँ से 2 बचा और ये यहाँ से 5 टाइम में कैंसिल हो जाएगा। इस 2 को यहाँ से ये कैंसिल करेंगे तो यहाँ से जैसे ही हम कैंसिल करेंगे तो कितना बचेगा, 1.57, ये इतना बच जाएगा। तो अब हम यहाँ पे सेम लिख लेंगे 1.57 और यहाँ पे इसका इंटू कर देंगे 70 बचेगा।
75, सॉरी 70, 15 5 75, ठीक है, और ये माइनस। अब देखो अब हम इसको करेंगे और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 20 15 का स्क्वायर क्या आ जाएगा 25, 2, देखो हमने 15 का स्क्वायर कर दिया, 15 15 दो बार का स्क्वायर कर दिया 225। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर निकाल के इसका इंटू करके बता देता हूँ डायरेक्ट, जाके हमारी ज्यादा वीडियो लंबी नहीं हो। तो हमारा इसका आंसर आ जाएगा, हमारा इसका आंसर आ जाएगा 117.75, और इसमें से हम इसको भी आपस में कैंसिल करेंगे। देखो ये कैंसिल तो आप कर सकते हो, ठीक है, तो हम इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा 97.3, और हमने जैसे ही ओवरऑल माइनस कर देंगे तो हमारा जाएगा 20.43। ये हो जाएगा हमारा आंसर। ये अभी हमारा क्या निकल के आया, माइनर सेगमेंट निकल के आया। अब हम बात करेंगे मेजर सेगमेंट की। तो हमारे माइनर सेगमेंट, अब देखो मेजर सेगमेंट हम किस तरीके से निकाल सकते हैं। मेजर सेगमेंट में हम क्या करेंगे, ये हमारा पूरा है, ये क्या है सर्कल, ये छोटा वाला है माइनर सेगमेंट। अब पूरे सर्कल में से यदि पूरे सर्कल में ये माइनर सेगमेंट हटा दिया, ये पूरे सर्कल में से हमने इतना हटा दिया पार्ट, तो ये क्या बचेगा हमारा मेजर सेगमेंट बचेगा। तो हम वही करेंगे। तो सबसे पहले आप इसे नोट करो, मैं रफ करता हूं। तो देखो अब इसे रफ करो। तो देखो अब हम हेडिंग डालते हैं area of major segment, major segment. तो हमारे एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट की बात की तो इसमें से एरिया ऑफ सर्कल, सर्कल में से माइनस कर देंगे। किसको माइनस कर देंगे, area of minor segment, minor segment, ठीक है, माइनर सेगमेंट को माइनस कर देंगे। अब एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, pi r square minus area of minor segment, हमारा ये एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट आ गया था, ठीक है। अब यहाँ पे लिखेंगे इनटू, और यहाँ पर रेडियस कितनी थी हमारी 15 15, रेडियस हमारी 15 15 है, और अब इसमें से इसको माइनस कर देंगे 10.53। अब जब आपका इंटू करोगे ना इसको, हम पहले तो यहाँ पे इसका इंटू कर लेते हैं, तो हमारा कितना आएगा 225 माइनस 20.43, इस तरीके से आएगा 20.43 बोलेंगे। तो देखो अब आगे, अब जब आप इसका इंटू करोगे ना, तो देखो हमें इंटू, देखो आप इंटू कर लेना। अब मैं सीधे यहाँ पे आंसर लिख देता हूं, तो हमारा ओवरऑल आंसर यहाँ से कितना आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे 706.5, और माइनस कर देंगे इसमें से 20.43। देखो ये सब आप कर सकते हो, यहाँ पे सिर्फ हमारा काम है आपको क्वेश्चन समझाना, ये कैलकुलेशन आप कर सकते हो, अब आप 10th class में हो तो ठीक है। अब हमारा और यहाँ पे ओवरऑल आंसर कितना आएगा 6860.5, और एरिया को क्या लगते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर, हमारा सेंटीमीटर में था तो हम यहाँ पे एरिया आएगा जो भी किसमें आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा, यूनिट्स लिखना कंपलसरी है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमको इसमें ओनली दो पार्ट्स पूछे गए थे, तो आप इसे नोट करो, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करता हूं।
तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। क्वेश्चन नंबर 7 में क्या दिया गया, a chord of a circle of radius 12 centimetre subtend at angle of. तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। क्वेश्चन नंबर 7 में क्या दिया गया, a chord of a circle of radius 12 centimetre subtend an angle of 120 degree at the centre. देखो क्वेश्चन में भी ये भी उसी जैसा थोड़ा सेम है। हमारे पास क्या दिया गया, एक सर्कल है जिसमें हमारी क्या है कोड, कोड क्या बना रही है, एंगल बना रही है। कितने डिग्री का बना रही है, 120 डिग्री का बन रहा है, सेंटर से बन रहा है। कितने सेंटर से ये कोड बना रही है। देखो सब्सटेंड का मतलब क्या होता है, angle between two lines at a point. तो एंगल बता रहा है दो लाइंस के बीच में, दो लाइंस के बीच में ये एंगल बन रहा है, लेकिन पॉइंट, उस पॉइंट को हमारा किसकी बोला गया है, सेंटर से। तो ये हमारे यहाँ पे क्या था, एक सेंटर था, ठीक है, इतना समझ में आया। और हमारी इसकी रेडियस कितनी दी गई है, 12 सेंटीमीटर, हमने लिख दी 12 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर और नेमिंग कर दिया AB, ठीक है, इतना क्लियर समझ में आगे क्या दिया हुआ है, find the area of corresponding segment of a circle. हमारे लिए एरिया फाइंड करना है corresponding segment of a circle, मतलब कि ये वाला एरिया फाइंड करना है, ठीक है, मतलब कि माइनर सेगमेंट की बोला गया है, हमारे लिए माइनर सेगमेंट का एरिया फाइंड करना है। करस्पॉन्डिंग सेगमेंट मतलब ये माइनर वाला एरिया जो हमारे सर्कल का है, जो माइनर सेगमेंट है, ये वाला एरिया की बात की। अब इसको किस तरीके से फाइंड करेंगे, तो देखो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए यहाँ पे कौन सा ट्रायंगल है, फिर हम उसी ट्रायंगल के हिसाब से फॉर्मूला लगाएं, क्योंकि ये हमारा क्या बना है, एक तरीके से ये पूरा सेक्टर बन रहा है। यदि हमने इस अगेन ये सेक्टर में से इस ट्रायंगल को गायब कर दिया तो अगेन हमारे लिए इतना इतना एरिया बचेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। तो सबसे पहले हम ट्रायंगल की बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद आगे सॉल्यूशन करेंगे। इन ट्रायंगल AOB, ठीक है, हमने ट्रायंगल उठाया AOB, ठीक है, ये हमारा 120 डिग्री है और हमको पता है ये कैसी हमारी ये वाली साइड और ये वाली साइड आपस में इक्वल है, मतलब कि OA equal to में OB, both equal, both equal, ठीक है, दोनों इक्वल है क्योंकि दोनों की 15 15 सेंटीमीटर दी है या दोनों की रेडियाई सेम है। अब क्या हुआ, ये A इसके सामने वाले को हो जाएंगे 1 एंगल और इसको दे देंगे 2 एंगल। क्यों, यदि दो साइड इक्वल है तो उनके दोनों अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। तो AOB के अपन में क्या हो जाएगा, एंगल 1 इक्वल में angle 2, if side equal then opposite angle also equal, also equal होंगे, ठीक है, इतना समझ में आया। यदि ये दोनों हमारे एंगल आपस में इक्वल है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, हमें इसको हम बोल देंगे x और इसको भी हम बोल देंगे x, ठीक है, इसको x बोलेंगे तो आगे हमारे लिए पता है वही सेम आएगा। हमारी एंगल को ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 120 is equal to में ये इस तरीके से जाएगा। अब देखो यहाँ पे हमने क्या बोला, 2 x, 2 angle हो जाएंगे और इसको 120 को साइड ले जाएंगे तो उसमें से माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा कितना बचेगा 60 डिग्री, और 2x को एज it is निकाला, इसको कैंसिल किया तो x की वैल्यू हमारी कितनी मिल रही है 30 डिग्री मिल रही है। ये यहाँ पे कितना आ गया हमारा 30 डिग्री आ गया, और यहाँ पे भी हमारा कितना आ रहा है 30 डिग्री आ रहा है। इसका मतलब ये इक्विलेटरल ट्रायंगल तो नहीं हो सकता है। इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है तो मतलब ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होती है, दो अपोजिट साइड इक्वल होती है, तो दो अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं। तो इसमें दो अपोजिट साइड इक्वल है, तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए इक्विलेटरल ट्रायंगल का हम फॉर्मूला क्या यूज करते हैं। तो हमने आपको बताया था इक्विलेटरल ट्रायंगल का भी हम क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, half into base into height. लेकिन हमें इसकी हाइट भी पता होना चाहिए। तो देखो हाइट ये हमारा 120 एंगल है, ठीक है। अब हम क्या कर लेंगे, बीच में से एक मीडियन ड्रॉ कर लिया, ये देखो एकदम मीडियन ड्रॉ कर लिया, और ये जो एंगल थे आपस में इक्वल डिवाइड कर रहे थे, ये पूरा कितने का था 120 डिग्री का। अब हमने एक मीडियन ड्रॉ कर ली और यही हो जाएगी हमारी हाइट। तो इसका मतलब हुआ ये, अब देखो मैं यहाँ से ये थोड़ा इतना रफ कर देता हूँ, तो इसका मतलब क्या है, ये वाली साइड और ये वाली साइड आपस में इक्वल होगी, तो ये वाली साइड और ये वाली साइड कैसी होगी आपस में इक्वल। देखो मैं यहाँ पे एक अलग ही ट्रायंगल बना देता हूँ, ये हमारा इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, ये ट्रायंगल हो गया, ठीक है। ये हमने एक बीच में से मीडियन ड्रॉ कर ली, तो ये जो एंगल बन रहा था पूरा 180, मीडियन क्या करती है दो इक्वल भागों में डिवाइड कर देती है, तो इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, तो यहाँ पे ये कितना बन गया 60 डिग्री का, और ये कितना डिग्री का बन गया 90 डिग्री का, और यहाँ पे ये जो एंगल है वो कितने डिग्री का होगा 30 डिग्री का। इसका मतलब जब मीडियन ने ड्रॉ किया तो AC जो हमारी ए, इसको पॉइंट दे देंगे सी, तो AC और AB आपस में इक्वल होंगी। तो देखो सबसे पहले हम ये वाले ट्रायंगल की बात करते हैं। देखो इसमें हमारी अभी ये काम कर रहा है कि हमारे रेडियस मिल जाए, इसलिए हम इतना सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं इसको यहीं पे कर देता हूँ एन ट्रायंगल, इसको थोड़ा सा ये रफ कर देता हूँ, ठीक है। अब आप तो समझ तो गए ही हो, ठीक है। तो एन ट्रायंगल किसकी बात कर रहा है, ये वाला ट्रायंगल की बात कर रहा है, ये AOC ले लिया, ये ट्रायंगल की बात कर रहा है। अब हमारी ये मीडियन चाहिए, तो हम इसे किससे ट्रिग्नोमेट्रिक की मदद से निकाल सकते हैं। देखो ये वाला हमने ये वाला एंगल लिया 30 डिग्री का, 30 डिग्री का लिया, तो ये अपोजिट वाला, तो ये क्या होगी हमारी, देखो अपोजिट वाली क्या होती है हमारी परपेंडिकुलर, और ये होगी बेस, और ये हो जाएगी हमारी हाइपोटेनियस। तो हम यहाँ से लिखते हैं, देखो परपेंडिकुलर चाहिए, ये तो परपेंडिकुलर हो जाएगा हमारा, और ये पूरी क्या हो जाएगी बेस। तो परपेंडिकुलर और बेस चाहिए, तो हमने तो यहाँ पे सबसे पहले साइन लिखा, साइन 30 डिग्री, साइन 30 की क्या होती है परपेंडिकुलर और बेस, तो परपेंडिकुलर ये हमको हाइट मिल जाएगी और बेस हमारे पास गिवन है। एक साइड हमारे लिए गिवन हो तो दूसरी हम फाइंड कर सकते हैं किससे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की मदद से, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो साइन 30 और परपेंडिकुलर हमारा क्या है OC और AC, ठीक है। साइन 30 की वैल्यू 1 अपॉन में 3, OC हमारे लिए OC find करना है, और A sorry hypotenuse लिखना थी, हाइपोटेनियस क्या होती है हमारी OA होती, ठीक है। हाइपोटेनियस की बात करी थी, ये तो हमारी बेस हो जाएगी, ये तो 12 थी, यहाँ पे 12, तो ये इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे 6, तो यहाँ पे ओवरऑल हमारे पास कितना आएगा 6 सेंटीमीटर, सॉरी 6 OC आ गई।
6 सेंटीमीटर हमारी OC आ गई। चलो ठीक है, हमारे लिए आपकी बार क्या मिल गया, ये भी मिल गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा काम क्या रह गया। अब हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ फाइंड करना है बेस, बेस और चाहिए। अब देखो हम यहीं से बेस फाइंड कर लेते हैं, आधी बेस मिल जाएगी यहाँ से, इतनी तो फाइंड कर सकते हैं। क्यों अगेन हमने देखो अब की बार हमें कौन सा आना चाहिए, बेस और परपेंडिकुलर आए। हमने यहाँ पे लगा दिया साइन। अब की बार हमने किसको यूज कर दिया, कॉस 30 का यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ 30 डिग्री का, और कॉस पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो ये किसका रहता है साइन का, और ये नेक्स्ट वाला होगा कॉस का, तो b upon में h, base, base हमारी कितनी है AC, तो हमने यहाँ पे लिख दी ए। अब हाइपोटेनियस कितनी है AO, AO, और कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है √3/2, तो हमने लिखा √3/2 is equal to, अब AC की बात करें, AC को हमने एज it is लिख दिया, और ये हमारा हो जाएगा 12, इसको कैंसिल किया 6, तो हमारे पास कितनी आएगा 6√3। हम और सीधे देखो इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे 6√3 AB, ठीक है। अब हमें पूरी बेस हमारी क्या है, AB है पूरी बेस, तो हम निकाल लेंगे AB। AB किससे मिलकर बनी है, AC plus BC, और AC और मीडियन ये कैसे दोनों आपस में इक्वल है। हमने मीडियन ड्रॉ करी थी, मीडियन आपस में क्या होती है, इक्वल होती है, तो BC की जगह भी हम क्या लिख सकते हैं AC is equal to में क्या हो जाएगा 2AC, 2AC। अब 2AC की वैल्यू यहां से पुट कर देंगे तो क्या आएगा 12, यहाँ पे इंटू कर देंगे 2 इंटू 6 इंटू 12, और यहाँ पर हो जाएगा 12√3। ये हमारी AC निकल के जाएगी। अब देखो हमारे पास बेस भी मिल गई, परपेंडिकुलर भी मिल गया, सब कुछ मिल चुका है। अब सिंपल हमारी ये फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करनी है। तो आप देखो सिर्फ हमारी बेस कितनी आ गई, बेस आ गई हमारी 6, और सॉरी बेस हमारी आई 12√3, और हमारी हाइट कितनी आ गई है, हाइट आ गई है 6। तो पहले आप इसको नोट करो, मैं रफ करता हूं। तो देखो I hope आपने नोट कर लिया होगा, तो मैं इसे पूरा रफ करता हूं। तो देखो अब हमें क्या बोलना है, सीधा हम सेगमेंट लगाते हैं एरिया ऑफ करस्पॉन्डिंग सेगमेंट का मतलब होता है माइनर सेगमेंट, माइनर सेगमेंट की बात की जा रही है। तो क्या क्या कर सकते हैं, माइनर सेगमेंट में इसके एरिया ऑफ सेक्टर को माइनस कर देते हैं। एरिया ऑफ सेक्टर, सेक्टर में से हम क्या माइनस कर दें, area of triangle. Area of triangle कौन सा है, OAB, ठीक है, OAB लिख लिया। अब क्या करते हैं, थीटा की वैल्यू पुट कर, सेक्टर का फॉर्मूला क्या था 360 इंटू में पाई आर स्क्वायर माइनस, अब हमारा यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या लिखेंगे, हाफ इंटू बेस, बेस हमारा क्या है, ये बेस मतलब AB, इंटू हाइट, हाइट हमारी कैसी है OC, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला हो गया। अब थीटा की वैल्यू पुट करेंगे तो ये पूरा सेक्टर तो यहां से लेके हमारा पूरा ही है ना, तो सेक्टर कितना हुआ 120 डिग्री अपॉन में 360, पाई, पाई की वैल्यू हमें अगेन यूज करना है 3.14 इंटू, और रेडियस की रेडियस हमारी कितनी दी है 12 इंटू में 12 माइनस हाफ बेस, बेस हमारे पास कितना दिया है, बेस हमारे पास हमने यहाँ पे लिखा था 12√3 इंटू में परफेक्ट हाइट, हाइट हमारे पास हो जाएगी 6 हो जाएगी। इतना है समझ में, तो इसको कैंसिल कर देते हैं, यहाँ से कैंसिल करेंगे तो 6 बचेगा, इसको भी 0 से 0 यहाँ 3 टाइम में हो जाएगा 12, 3 टाइम में हमने इसको कैंसिल कर दिया तो यहाँ पे 3 बचेगा। अब 3 से भी हमने यहाँ से कैंसिल कर दिया तो यहाँ पे ये 3 से कितने टाइम हो गया, 12 टाइम में हो जाएगा 3 से। अब यहाँ पे और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा 13, ये इस तरीके से लिखेंगे इंटू में 4 इंटू में 12 माइनस 6, देखो 6 6 6 6 कितना हो जाएगा 36, 6 इंटू 6 36, और √3 की वैल्यू हमारे लिए पुट करना है ये, ठीक है। यहाँ पे करेंगे 48, 4 का इसके साथ इंटू करेंगे। अब देखो इसका हम इसके साथ इंटू कर देंगे तो थोड़ा टाइम लग सकता है, इसलिए मैं आपको सीधा सॉल्यूशन करके बताता हूँ। इसका इंटू करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, तो देखो हमारा आंसर आएगा जब हम इसका आपस में इंटू करेंगे तो हमारा आ रहा होगा कितना, एक मिनट, देखो हमारा आंसर आएगा 62.28 ये जाएगा। और जब हम इसका इंटू करेंगे, इन दोनों इन सभी का आपस में इंटू करेंगे तो हमारा आ जाएगा 50.150 पॉइंट ये, और माइनस कर देंगे इसमें से, और तो हमारा ओवर, जब आप इसमें से इसको माइनस करोगे तो हमारा ओवरऑल आंसर कितना आएगा, देखो माइनस करके बता देता हूं, ये तो सिंपल सा है 0.22, तो हम ये कितना हो जाएगा हमारा 12, तो यहाँ पे बचेगा 4, तो ये हो जाएगा 6, तो यहाँ पे भी बचेगा अगेन हमारा 4, तो यहाँ पे ये इधर 2 वैल्यूज इधर आती, तो इसको इसमें से हम अगेन माइनस करेंगे तो हमारा कितना जाएगा, यहाँ पे जाएगा 8, ये 10 मान लेंगे इसको, देखो ये 10 और ये हो जाएगा हमारा 14, तो अगेन 8, तो हमारा आंसर आ जाएगा 88.44 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। तो आप इसे नोट करो। देखो बच्चों, आपको मेन समझना होता है पहले ट्रायंगल कि कौन सा हम ट्रायंगल यूज कर सकते हैं। हमने आपको सब इंट्रोडक्शन में बताया है, यदि हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा तो हम फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, √3 अपॉन 4 a square. यदि हमारे पास आइसोसेलेस ट्रायंगल और राइट एंगल ट्रायंगल है तो हम यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे। यदि आइसोसेलेस ट्रायंगल आ रहा है तो हमारे लिए उसमें क्या करना पड़ेगा, ये फाइंड करना पड़ेगी। नोट कर लो, देखो मैं आपको नोट बना देता हूं तभी आप रफ करना। देखो एक चीज और, आप जितने भी क्वेश्चन होंगे उसमें आपको डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको यहीं पे नोट कर देता हूं। यदि हमारे पास राइट एंगल की बात की जा रही है, राइट ट्रायंगल की बात की जा रही है तो हम उसमें कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, half into base into height, ठीक है। यदि आइसोसेलेस ट्रायंगल आ गया, आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, half into base into height, ठीक है। और साथ में हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल आ गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो हम उसमें लगाएंगे √3/4 a square। ये नोट कर लो, आगे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और यदि हमारा आइसोसेलेस ट्रायंगल आ रहा है, ये तो आपने नोट ही कर लिया होगा, आइसोसेलेस ट्रायंगल आ रहा है उसमें एक केस होगा, फाइंड बेस एंड हाइट। हमारे लिए क्या फाइंड करना होगी, बेस और हाइट को फाइंड करना पड़ेगी, एंड let median, हमको एक मीडियन को लेट करना पड़ा करेगा। बस इतनी सी चीज नोट कर लो, अब आपके सारे के क्वेश्चन क्लियर होते जाएंगे यदि आप कोई भी हमारे ट्रायंगल से रिलेटेड आएगा, ठीक है। तो अब इसे नोट करो, मैं रफ करता हूं। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की। क्वेश्चन नंबर 8 में क्या दिया गया है, a horse is tied to a peg at one corner of the square shaped grass field of side 15 centimeter by means of a 5 meter long rope। देखो क्वेश्चन में क्या दिया गया, हमारे पास क्या एक स्क्वायर शेप्ड फील्ड ग्रास है। तो मान लीजिए हमने ये बना लिया, एक स्क्वायर शेप्ड फील्ड ग्रास है, ठीक है। तो उसमें एक कॉर्नर पर क्या बांधा गया है, एक हॉर्स को बांधा गया है। मान लीजिए एक पेग, पेग का मतलब होता है खूंटा, वो जहाँ पे हम अपने गाय भैंसों को बांधते हैं, तो वो एक लकड़ी टाइप का रहता है ना, उससे बांधा गया है, एक कॉर्नर पे बांधा गया है स्क्वायर के। और जो हमारे स्क्वायर की लेंथ है वो कितनी है, 15 metre, 15 metre, 15 metre. By means वो रोप, जिस रोप से उसे बांधा गया है ना, उसकी लंबाई कितनी है, 15 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर। देखो 5 सेंटीमीटर, तो मान लीजिए यहां से लेके हमारी रोप की साइड होगी 5 सेंटीमीटर यहां तक होगी, ठीक है, रोप की। अब एक बात बताओ, ये मान लेते हैं अब वो हमारा ये हॉर्स है, ठीक है, हॉर्स भी हो सकता है, वो कैसा ही है, हमने ऐसे ये हॉर्स बना लिया। अब ये हॉर्स होगा, अब वो मैक्सिमम खींचने की कोशिश करेगा तो वो आगे तक यहाँ से लेके 15 सेंटीमीटर तक जा पाएगा। अब मान लीजिए हमारी रोप है 5 मीटर की रोप है ये, अब मान लीजिए हमने इसको एकदम स्ट्रेच कर दिया गया तो इस तरीके से हमारी ये रोप हो गई। अब वो क्या है, देखो ये सर्कुलर फॉर्म में इस तरीके से ऐसी तो रोप कर पाई, तो वो हॉर्स होगा, वो ग्रेज कितने एरिया में कर पाएगा, इतने एरिया में, देखो इतने एरिया में जा पाएगा। तो एक तरीके से हम माना सकते हैं यहाँ पे वो इतने एरिया में जा सकता है, इतने एरिया में जा पाएगा, ठीक है, यहां से लेके यहां तक ही जा पाएगा। आगे क्वेश्चन में क्या गया, the area of that part of a field in which the horse can graze, हमें वो वाला पार्ट बताना है। देखो आगे क्या बोला गया, the area of that part of the field in which the horse can graze, हमें वो वाला पार्ट बताना है जिसके कितने एरिया में हमारा हॉर्स है वो ग्रेज कर सकता है, खास घास को खा सकता है, तो वो ग्रेज इतने ही पार्ट में कर पाएगा। ये देखो यहां से लेके वो इतने ही पार्ट में कर पाएगा, कहां तक, 5 मीटर तक की एरिया में। तो ये हो जाएगी हमारी 5, ये भी हो जाएगी 5। तो आपको पता है ये जो स्क्वायर होता है इसके कॉर्नर्स कितने डिग्री होते हैं, 90 डिग्री का। तो यहाँ पे भी क्या बन रहा है, एक 90 डिग्री का। तो एक तरीके से ये भी तो क्या बन रहा है, एक सेक्टर ही बन रहा है ना। ये देखो, या क्वाड्रेंट बोल सकते हैं या फिर सेक्टर बोल सकते हैं। तो हम ये लिखेंगे सेक्टर लिखेंगे। फर्स्ट वाली बात कर रहे हैं एरिया ऑफ सेक्टर, वो कितने पार्ट में ग्रेज कर पा रहा है, तो देखो जितने पार्ट में जा पाएगा उतना ही तो ग्रेज कर पाएगा। अब वो हमने मैक्सिमम इससे हमारा घोड़ा बताया और हमने इसको स्ट्रेच कर दिया, तो वो इतनी पार्ट में तो ग्रेज कर पा रहा है, तो यही पार्ट हो जाएगा। ठीक है, is equal to हम यहाँ पे लगा देंगे, क्या लगा देंगे, एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, थीटा अपॉन में 360 इंटू में पाई आर स्क्वायर. ठीक है, थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी 90 अपॉन में 360 इंटू पाई, पाई की वैल्यू हमारे लिए ये यूज करना है, ठीक है, इंटू में आर स्क्वायर. रेडियस हमारी कितनी हो जाएगी, रेडियस हम यहाँ पे लिख देंगे कितनी दी हमारी 15 इंटू में 15 दी है। ठीक है, ये हमारी रेडियस, सॉरी रेडियस हमारी ये 5 हो जाएगी, यहाँ पे कितनी होगी 5 होगी, यहाँ पे लिखेंगे 5, यहाँ पे हो जाएगी हमारी 5। क्यों 5? क्योंकि हम ये इतने सेक्टर की बात कर रहे हैं। अब इसको कैंसिल करेंगे तो इसको यहाँ से क्या दिया और 9 को 4 से कैंसिल कर दिया, कर देंगे। अब और आगे सिंप्लीफाई करते हैं। अब हमने इसको किससे कैंसिल कर दिया, 2 से कैंसिल किया, तो यहाँ पे कितना बचे 1.5, ये कुछ इतना बच जाएगा। अब इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो 1.57 इंटू में इन दोनों का इंटू करेंगे, 5 5 जा 25 अपॉन में हो जाएगा हमारा 2, 2 बचेगा। अब इस पॉइंट को यहाँ पे ले आएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा 100। अब 100 को इससे कैंसिल करते हैं 25, और यहाँ पे कितना बचेगा 4, तो हमारा आंसर कितना आएगा 17157 अपॉन में 8, इतना आ गया। अब हम इसको 8 से डिवाइड कर देंगे, हम देखते हैं फिर आंसर कितना आएगा। 8 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 8 बन जा 8, तो यहाँ पे कितना बचेगा 7 और 7, अब 8 9 जा 72, यहाँ पे 72 बचेगा। तो हम इसमें से माइनस करेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा 5। अब एक पॉइंट लगा दिया 0। अब यहाँ से कर, अब आगे किससे करते हैं 8 6 जा 48, तो यहाँ पे 48 और यहाँ पे 20 बचेगा, 20 बचा तो एक और यहाँ पे 16। अब यहाँ पे देखो ये 20 बचा था, ये देखो 20। अब हम 16 से करेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा 4, तो 4 के पीछे एक जीरो लगाएंगे मतलब 5, तो हमारा इसका आंसर क्या आएगा 19.0, या जीरो लगाने की जरूरत नहीं, देखो पॉइंट लगेगा यहाँ पे जीरो नहीं लगाते, सॉरी पहले लगाया जाता पॉइंट, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 19625। तो यहाँ पे देखो जीरो पॉइंट नहीं लगाएंगे, पॉइंट अकेले लगाएंगे, तो 625। देखो पॉइंट कब लगाते हैं, जब हमारा कोई स्टार्टिंग में ही सॉल्यूशन डिवाइड नहीं होता, जैसे कि हमने यहाँ पे लिख दिया 10 डिवाइडेड बाय 5, अब ये 5 तो नहीं सकते तो पहले लगा देते हैं हम 0 पॉइंट, फिर उसके बाद नहीं लगाया जाता, फिर उसके बाद सिर्फ हम क्या लगाते हैं पॉइंट, तो ये हो जाएगा हमारा। तो इसको हमने यहाँ पे लिख लिया अभी, ठीक है। अब आगे वाले पार्ट में क्या पूछा गया है, ये हमारा कौन सा एरिया है, इतना वाला। अब देखो आगे, the increase in the grazing area if the rope were 10 long instead of 5। यदि हमने वो लॉन्ग को, वो जो हमारी रस्सी थी ये रस्सी को कितनी लॉन्ग थी, 5 मीटर लॉन्ग थी। अब इसको हमने इसके इतने कर दिए, बढ़ा के 10 कर दिया है, बढ़ा के हमने यहां से लेके इसको इतना 10 कर दिया है। ये देखो यहां से बढ़ा के 10 कर दिया। तो ये बताना कितना इंक्रीज कर दिया है, कितना एरिया इंक्रीज कर दिया है। तो मतलब कि कितना एरिया इंक्रीज किया। देखो जब the increasing in the grazing area, increasing वाला ग्रेजिंग एरिया पूछा है, ये वाला ग्रेजिंग है इंक्रीजिंग, मतलब कि ये वाला ग्रेजिंग एरिया इंक्रीजिंग पार्ट। तो इतना इतना यदि हम ये क्या बना, देखो ये पूरा बड़ा वाला सेक्टर दिखाई दे रहा है, ये देखो ये भी तो एक सेक्टर ही भर रहा है, ये देखो ये सेक्टर भरा है। यदि इस बड़े सेक्टर में, ये बड़ा सेक्टर है और ये छोटा सेक्टर है, यदि इस छोटे सेक्टर को बड़े सेक्टर में से माइनस कर दिया, या फिर बोल सकते हैं बड़े सेक्टर में से इस छोटे सेक्टर को हमने गायब कर दिया। ये देखो ये हमने ये सेक्टर बना लिए दो। अब ये हमारा कौन सा, ये ग्रेजिंग एरिया है ग्रेजिंग एरिया। इस छोटे वाले सेक्टर को हटा दिया, गायब कर दिया, तो ये ग्रेजिंग एरिया निकल के आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, बड़े वाले सेक्टर में से छोटे वाले सेक्टर को माइनस कर देंगे। तो सबसे पहले आप ये नोट करो, ठीक है, I hope note किया होगा। तो मैं इसे रफ कर देता हूं, हमने आंसर तो लिख लिया है, और आप यहां पर डालो सेकंड, यहां पे लिखेंगे increasing part of grazing area, part of grazing area, grazing area, ठीक है। क्या करेंगे, area of bigger sector, area of bigger sector, area of bigger sector. बड़े वाले सेक्टर में से हम क्या वालेंगे, माइनस कर देंगे एरिया ऑफ स्मॉल सेक्टर। हमने स्मॉल सेक्टर को माइनस कर दिया, स्मॉल सेक्टर, ठीक है। बड़े वाले सेक्टर में से हमने छोटे वाले सेक्टर को माइनस कर दिया, ठीक है। आप क्या करेंगे, अब बड़े वाले सेक्टर को देखो, इसकी रेडियस हमारी हो जाएगी R1 मान लेते हैं, छोटे वाले सेक्टर की रेडियस R1, बड़े वाले सेक्टर की रेडियस क्या होगी R2। Angle तो थीटा तो हमारा सेम होने वाला है, तो हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ पे सीधे लिखेंगे थीटा 360 इंटू में पाई R1 का whole square minus theta upon में 360। यहाँ पे बड़े वाले को हमने क्या माना R2, तो बड़े में से छोटे को माइनस करें, R2 minus R1 करेंगे तो पाई R1 minus R2। या तो आप कॉमन भी ले सकते हो, कॉमन लेना हो तो कॉमन ले सकते हो, या सिंपल आंसर निकालना है तो आप सिंपल भी निकाल सकते हो, ठीक है। हम अलग अलग कर लेते हैं, या तो थीटा की वैल्यू कितनी पुट कर देंगे 90, या तो देखो कॉमन लेना इजी रहेगा, और पाई की वैल्यू हमारे लिए यूज करना है 31.4, और रेडियस हमारी कितनी R2 की 10 कर दी गई है, यहाँ पे लिखेंगे 10 का होल स्क्वायर माइनस, अब यहाँ पे भी लिखेंगे 90 अपॉन में 360 इंटू में पाई की वैल्यू और रेडियस हमारे लिए कितनी दी गई है, रेडियस दी गई है 5 का स्क्वायर। अब हम यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, चलो ठीक है कॉमन ले लिया, क्या क्या कॉमन आएगा, 90 अपॉन में 360 इंटू पाई की वैल्यू कॉमन आ गई, बचेगा क्या 10 का स्क्वायर मतलब 100 और 5 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 25। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको कैंसिल कर लेते हैं वैल्यूज को, इससे कैंसिल किया ये 4 टाइम में कैंसिल हो जाएगा। अब ओवरऑल आंसर देख लेते हैं, 1 अपॉन में 4 इंटू और इंटू, अब इसको इसमें से माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा 75 बच जाएगा। अब ये दो पॉइंट्स हैं, इनको नीचे जाएंगे तो 100 हो जाएगा और 25 3 टाइम और ये हमारा हो जाएगा 4 टाइम, तो अगेन हमारा कितना बचेगा 3 1 4 और नीचे हमारा क्या बचेगा 4 4 16। अब आप ये सिंपली इनका इंटू डिवाइड कर सकते हो। अब हम डायरेक्ट आपको आंसर लिख देते हैं, तो हमारा ओवरऑल आंसर आ जाएगा, कितना आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा 55 पॉइंट, ये हमारा आंसर हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। आप इसको दो तरीके से कर सकते हो। देखो पहला आप क्या करते, या तो आप इसका अलग आंसर निकालो, ठीक है, आप इसका अलग आंसर निकालोगे, इसका अलग निकालोगे, इसका अलग। देखो किस तरीके से मैं अलग अलग आंसर भी निकाल के बताता हूँ। देखो आप, मैं आपको आंसर लिख लेता हूँ अलग अलग किस तरीके से क्या क्या आएंगे। देखो इसका हमारा आंसर कितना आ जाता, इसका आंसर जब हम इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ से मैं इतना रफ कर देता हूँ, ये यहाँ से इतना रफ कर दिया, आप दोनों तरीके से कर लो। देखो ये आ गया, जब हम इसको सिंप्लीफाई कर दिया 0 से 0 कैंसिल, यहाँ से इसको इससे कैंसिल करेंगे तो 4 टाइम बचेगा, तो हमारे पास कितना बचेगा 1 अपॉन में 4 इंटू 1.37 इंटू 10 की ये 100। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा ये कुछ इतना आ जाएगा ये, ठीक है। और आपको ये देखो इसमें से तो आपने पहले सॉल्व कर लिया था, जब हमारा आंसर कितना आ रहा था, ये देखो स्मॉल सेक्टर का तो हमने पहले फाइंड कर चुके थे, तो 19 पॉइंट के आसपास आ रहा 19.64। ये इस तरीके से हम दो वैल्यू लिख लेते हैं बस। आप क्या इसमें से आप माइनस कर दोगे तो अभी ना आपका आंसर कितना आएगा 58.88 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। जो आपको मेथड अच्छा लगे आप उससे कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की, तो आप इसे नोट करो। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की। क्वेश्चन नंबर 9 में क्या दिया गया, a brooch is made with silver wire in the form of a circle. देखो क्वेश्चन में क्या दिया गया, एक ब्रूच हैगा जो किससे हैगा, सिल्वर से, सिल्वर का हैगा, सिल्वर वायर हैगा, और वो किसकी फॉर्म में दिया गया हमारे लिए, सर्किल के फॉर्म में दिया गया है। ये देखो, ये सपोज मान लो ये कैसा हमारा एक ब्रूच हैगा जो भी किससे सिल्वर का, सिल्वर वायर का हैगा, और वो किससे बनाएगा, किसके फॉर्म में, सर्किल के फॉर्म में, विद रेडियस 35 mm, जो मिलीमीटर, जो रेडियस दी गई है, जो इनकी रेडियस दी गई वो कितनी मिलीमीटर की दी गई, 35 मिलीमीटर की दी गई है। आगे क्या दिया गया, the wire is also used in making 5 diameter with divide the circle into 4 into 10 equal sector as shown in figure. देखो क्वेश्चन में आगे क्या दिया गया, जो वायर है वो 5 डायमीटर बना रहा है। क्या बोला, they used in 5 diameter बना रहा है, ठीक है। और वो डिवाइड कर रहा है, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है 10। जो सर्किल वो कैसे कर रहा है, वो 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। सॉरी देखो 10 इक्वल पार्ट्स में ये भी इक्वल, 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 ये भी, ये सभी आपस में इक्वल है। इनका एरिया सभी का कैसे 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। तो हमसे पूछा गया है the length of the silver wire required, तो हमें पता कितनी वायर, कितनी लेंथ होगी, कितना टोटल वायर होगा इसमें जो यूज किया गया। तो देखो हम किस तरीके से फिर सेकंड की बात करेंगे। सबसे पहले हम फर्स्ट की बात है, पहले में क्या होगा, total length of the silver wire required, कितना सिल्वर वायर रिक्वायर्ड किया गया है इस फिगर को बनाने के लिए। तो देखो बच्चों, ये देखो सबसे पहले ये सर्कल के फॉर्म में, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये सरकमफ्रेंस हो जाएगा, ये देखो ये सरकमफ्रेंस हो जाएगा, और साथ में ये डायमीटर प्लस 5 डायमीटर कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, the total length of the silver wire, silver wire. तो हम क्या करेंगे, circumference of circle, circumference of circle, हम सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल और प्लस 5 डायमीटर, हम यदि 5 एक सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल को पूरा ऐड कर दें और इसमें जो 5 डायमीटर है उनको और ऐड कर दें तो हमारा क्या निकल आएगा, लेंथ निकल आएगी पूरे सिल्वर वायर की। आगे यहाँ पे लगाएंगे हम इक्वल का साइन, सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या आता है, 2 pi r plus 5 diameter, 5 diameter में तो मतलब 5 का इंटू कर देंगे, डायमीटर कितना दिया इस पूरे का 35, इसलिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया, 5 का इंटू कर दिया। अब देखो यहाँ पे 2 इंटू पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस की बात की है, देखो ये पूरा हमारे पास डायमीटर है और इसका हाफ कर देंगे तो हमारे पास रेडियस निकल के आएगा। तो यहाँ पे कर देंगे 35 अपॉन में 2 प्लस, अब इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, 5 5 जा 25, 5 यहाँ पे हो जाए 2, 5 3 या 15 प्लस 2 17। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसको कैंसिल करेंगे तो 5 टाइम में, इसको इससे कैंसिल किया तो हमारा 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा। तो इसका इसके साथ इंटू करेंगे तो कितना आएगा, 110 प्लस 175 is equal to में 5 5 यहाँ पे बचेगा 582 मिलीमीटर स्क्वायर। ये हमारा पहला आंसर निकल के आ जाता है। देखो ये सिंपल था। सबसे पहले हमारी इसकी पूरे हमारे लिए वायर की लेंथ, वायर पूछा गया था, टोटल वायर कितना यूज हुआ है, ये सिल्वर वायर है। तो सबसे पहले हम सर्कमफ्रेंस कर लेंगे, सर्कमफ्रेंस कर लेंगे, पूरा सर्कमफ्रेंस बता दिया इसका, और साथ में हमने 5 डायमीटर को ऐड कर दिया तो हमारा टोटल आंसर निकल के जाएगा। अब हम बात करते हैं इसके सेकंड पार्ट की, तो पहले आप इसको नोट करो। तो देखो अब हम बात करते हैं सेकंड वाले में। सेकंड में क्या पूछा गया है, the area of each sector of a brooch. हमारे लिए ब्रोच दिया है ना, इसका ईच सेक्टर की बात कर रहे हैं, हर एक सेक्टर की मतलब एक सेक्टर की, इसका अलग इसका अलग। यदि हम एक सेक्टर का निकालें तो वही तो सबका आया, क्योंकि 10 को क्या इक्वल इक्वल में डिवाइड किया। देखो 10 इक्वल सेक्टर है तो हम किसी एक सेक्टर का निकाल के बता देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लगा देंगे सिंपल एरिया ऑफ सेक्टर।
Area of sector. तो सबसे पहले तो हमारे लिए एंगल पता होना चाहिए, इसका एंगल क्या हुआ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे सबसे पहले हमें एंगल भी तो पता होना चाहिए, इसका एंगल नहीं पता तो हमें लिखेंगे सबसे पहले solution, angle of sector. Angle of sector किस तरीके, देखो टोटल हमारा कितने डिग्री का है, टोटल सर्कल हमारा कितने डिग्री का है, 360 डिग्री का है। अब उसमें टोटल सबको कितने भाग में डिवाइड कर दिया, 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। तो 10 इक्वल पार्ट्स में तो हम नीचे डिवाइड में 10 कर दिए, यदि हमने यहाँ से 10 से डिवाइड कर दिया, अब क्या हो जाएगा हमारे लिए एक सेक्टर का निकल के आ गया 36 डिग्री का। अब हमने 10 मतलब कि हमें area of angle of one sector, एक सेक्टर की बात करी थी, तो हम टोटल कितने 10 में से टोटल ये था हमारा 360, टोटल से टोटल डिवाइड करेंगे तो हमारी एक सिंगल का निकल के आ जाता है, जिसकी हमारा देखो ये पूरा कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्री का। अब हमने इसे दो इक्वल भाग में डिवाइड कर दिया, इस तरीके से हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब हमारे लिए पता है इस एंगल पूछा जाए, ये एंगल कितना होगा पूरा 180 डिग्री, ये एंगल कितना होगा 180 डिग्री। अब हमें फिर भी नहीं पता 180 डिग्री, हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इसको, दो पार्ट्स में, तो हमने 2 से डिवाइड कर दिया, तो हमें इसे कैंसिल करेंगे तो एक का कितना निकल के आ रहा है 180 डिग्री, तो ऊपर वाले का कितना निकल के आएगा 180 डिग्री, नीचे वाले का 180 डिग्री। अब मान लो हमने इसको चार इक्वल भाग में बांट दिया, 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब हमारी एक किसी क्वाड्रेंट की बात की गई, आपको पता है 90 डिग्री का होता नहीं पता, तो टोटल सर्कल कितने का है 40 डिग्री का, 60 डिग्री का टोटल है। अब टोटल में से हमारे कितने चार पार्ट्स इक्वली डिवाइड किए गए, तो हम 4 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे लिए एक का निकल के जाएगा जो भी कितना होगा 90 डिग्री का हुआ। उसी तरीके से हमारे जो 10 थे एक सेक्टर की थी तो हमारा कितना आ गया 36 डिग्री आ गया। अब एंगल निकल गया तो हम लिखा देंगे सिंपल एरिया ऑफ सेक्टर, क्या रहेगा area of sector theta into में 360 इंटू में पाई आर स्क्वायर, ये होगा एरिया ऑफ सेक्टर। अब इस थीटा की वैल्यू कितनी आ रही 36 अपॉन में 360 पाई 22 अपॉन में 7 रेडियस, रेडियस हमारे पास कितनी हो जाएगी, ये इस तरीके से हमारी रेडियस हो जाएगी, हाफ कर देंगे, ये डायमीटर है तो रेडियस तो हाफ होगी ना, तो हमने यहाँ पे हाफ कर दी। अब आगे सिंप्लीफाई करते हैं, तो इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आ गया 10 बच गया। और क्या कैंसिल हो सकता है, इसको हम कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पे कितना बच रहा है 11 बच रहा है। इसको कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पे कितना बच रहा है 5 बच गया है, ठीक है। अब इसको भी कैंसिल कर देंगे, 2 बचेगा यहाँ पे 2, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा ओवरऑल आंसर कितना आ जाएगा 35 इंटू में 11 अपॉन में 4, यही बचेगा। अब 11 का भी इंटू कर लेते हैं हम, 11 का इंटू तो यहाँ पे हो जाएगा 5 6 7 8 और यहाँ पे हो जाएगा 3। देखो दो तरीके से कर सकते हैं, पहला नंबर एज it is, फिर इन दोनों को ऐड कर देंगे और लास्ट नंबर। ऐसे हमारे पास बहुत सारे नंबर्स का इंटू दिया होता इस तरीके से, तो पहला नंबर एज it is, फिर इसको इसके साथ प्लस कर देते, फिर इसको इसके साथ प्लस कर देते और लास्ट वाला नंबर एज it is, तो हमारा ये किसका इंटू हो जाता 11 का निकल के आ जाता है। तो हमारे यहाँ पे आंसर कितना आएगा 385/4 सेंटीमीटर स्क्वायर, यही हमारा आंसर होगा। शायद एनसीईआरटी में ऐसा ही दिया है, एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो आपका यही आंसर आ रहा है, ठीक है, इसी फॉर्म में दिया है। यदि 4 से डिवाइड करना है तो आप वो भी लिख सकते हो। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की, तो आप इसे नोट करो। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या दिया गया है, umbrella has 8 ribs which are equally shaped. देखो क्वेश्चन में क्या दिया गया है, हमारे पास एक अम्ब्रेला है, उसमें क्या है 8 रिब्स है। जो आपको ये दिखा रहा है ये क्या है, रिब्स है। देखो 4 साइड है और 4 पीछे दिखाई देंगे, ये रिब्स, ये पूरी एक रिब्स, ये 2 3 4, ये रिब्स है हमारे पास। इसके पीछे भी हमारी क्या होंगी, 4 रिब्स होंगी। Assuming umbrella has to be a flat circle of radius 50 46 centimeter। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या दिया गया है, umbrella has 2 8 ribs which are equally shaped. हमारे क्वेश्चन में दिया गया है एक अम्ब्रेला है जिसकी क्या है इक्वली 8 रिब्स है, जिसकी हमारे देखो ये पूरी क्या दिखाई दे रही, ये एक रिब्स हो जाएगी, ये दूसरी रिब्स हो जाएगी, ये तीसरी रिब्स हो जाएगी, ये चौथी रिब्स। ऐसे ही टोटल हमारे पास नंबर ऑफ रिब्स 8 रिब्स हैं। देखो इस तरीके से हम मान, इस तरीके से देखो 4 साइड दिखाई दे रही है, 4 इसके पीछे होंगी। आगे क्या दिया गया है, assume umbrella to be a flat circle of radius 45 centimetre. हमको एज्यूम करना है जो हमारा अम्ब्रेला है वो इस तरीके से फ्लैट है, एक सर्कल शेप में। ये क्वेश्चन में गिवन है, हमको एज्यूम करना है और उसकी रेडियस मतलब कि यहां से तक की यहां तक की रेडियस हमारे पास होती है 45 सेंटीमीटर दी है। आगे क्या बोला है, find the area between two consecutive ribs of the umbrella. Consecutive ribs each, हर एक की बात ये, हमें कॉन्सिक्यूटिव रिब्स का यूज करना है। कॉन्सिक्यूटिव का मतलब क्या होगा, ये वाला, ये एक के बाद एक, ये फिर इसके बाद एक। हमने आपको शायद थर्ड और फोर्थ चैप्टर में ये मतलब पता था, कॉन्सिक्यूटिव मतलब होता है लगातार, 1 1 प्लस ऐड कर दिया। मान लीजिए ये हमारी पहली और ये दूसरी, तो इन दोनों के बीच का एरिया, बस एक किसी का यूज कर लेंगे, ठीक है। हमको यही पता है, find the area between two consecutive ribs of a umbrella, ठीक है। हमें जरूरी नहीं है पूरे सर्कल का नहीं पूछा, यदि पूरे रिब्स का फाइंड करने के लिए पूछा होता सीधा बोल देते ना सर्कल का फाइंड करना है, तो हम सीधा सर्कल का फाइंड, हमको रिब्स का बोला कॉन्सिक्यूटिव रिब्स, तो हम सिर्फ एक किसी रिब्स को उठा लेंगे। तो सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए इसमें हमारा एंगल कितने डिग्री का बनेगा। सबसे पहले देखो एक तरीके से ये सेक्टर बना है, ये सेक्टर बन गया है, तो यहाँ पे लिखेंगे solution, angle of sector. Angle of sector की बात करें, हमारा टोटल सर्कल कितने का है, कितने डिग्री का है, हमारा 60 डिग्री का है, 160 डिग्री, 360 डिग्री का है। अब टोटल कितने पार्ट्स में डिवाइड हो गया, टोटल 8 पार्ट में डिवाइड हो गया, तो हम डिवाइडेड बाय 8 से कर देंगे। डिवाइडेड बाय 8 से करेंगे तो हमारे लिए क्या एक रिब्स की निकल के आई। हमने पिछले वाले क्वेश्चन में बताया था, सेम एग्जांपल लेंगे। मान लो ये हमारा सर्कल क्या है, ये कितने डिग्री का है, 360 का। अब इसे हमने दो पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर दिया है, दो पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर दिया। अब हमसे पूछा जाए ये ऊपर वाला सर्कल कितने डिग्री का हुआ और नीचे वाला सर्कल कितने डिग्री का हुआ। अब दो पार्ट में इक्वल डिवाइड, हम 360 से डिवाइड कर देंगे 2 का, तो हमारे कितना निकल गया 180 डिग्री। इसका मतलब क्या है, जो ऊपर वाला सर्कल बनाई दे रहा है ये पूरा यहाँ से लेके कितने डिग्री का बना है, 180 डिग्री का, और नीचे वाला सर्कल भी कितना रहा है, 180 डिग्री का। चलो ठीक है, अभी भी समझ नहीं आया। अब हमने इसके चार इक्वल पार्ट्स डिवाइड कर दिए सब। आपको पता है कि चार इक्वल पार्ट्स डिवाइड कर दी तो हमारे इसमें क्वाड्रेंट निकल के आ जाती है इस तरीके से, तो ये 90 90 डिग्री के बनते हैं, ये आपको पता। चलो आपको नहीं पता तो हम क्या करेंगे, 360 में से चार इक्वल पार्ट्स को डिवाइड करेंगे तो हम यहाँ से कैंसिल करें तो हमारे यहाँ पे 90 डिग्री आ रहा है, मतलब कि एक क्वाड्रेंट का पता चला। उसी तरीके से हमें यहाँ पे इस वाले एंगल का पता करना है, टोटल सर्कल कितने डिग्री का है, टोटल सर्कल है हमारा 360 डिग्री का। टोटल रिब्स कितने हैं, 8। यदि हमने 8 से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास कितना निकल के आ जाएगा, यहां से करेंगे 4 और ये 45 डिग्री निकल के आ जाएगा, ठीक है, 32 और प्लस 40 तो हमारा 40 डिग्री, तो हमारे यहाँ पे कितना आएगा 45 डिग्री निकल के जाएगा। ये तो हमारा एंगल ऑफ सेक्टर निकला। सीधा आप फॉर्मूला लगा देंगे एरिया ऑफ सेक्टर का, तो यहाँ पे थीटा अपॉन में 360 इंटू में pi 20 pi r square, pi r square. अब यहाँ पे रेडियस हमारे लिए थीटा की वैल्यू कितनी लिखेंगे 45, अपॉन में लिखेंगे 360, पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7, रेडियस हमारे पास गिवन थी, ये इस तरीके से हमारी रेडियस आ जाएगी। अब इसको कैंसिल करना है तो कैंसिल करते हैं, तो सबसे पहले हम इसे करते हैं 2 से कैंसिल कर लेते हैं, यहाँ बचेगा 11, यहाँ बचेगा 180 डिग्री। और अब कैसे कैंसिल करते हैं, अब करते हैं हम 5 से, 5 9 जा 45, 5 3 जा 15, लेकिन 3 15 16 17 18, 3 बचेगा यहाँ पे, 5 6 जा 30, तो यहाँ पे 36 हो जाएगा। और क्या कैंसिल हो सकता है, और हम इसे किससे कैंसिल कर सकते हैं, अभी हमारा ये 3 से भी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से क्या 3 से कैंसिल करेंगे तो एक मिनट, ये 45 को हम एज it is लगा देते हैं, इसको कर लेते हैं, तो यहाँ पे कितना बचा हमारा 3 बचेगा, तो अगेन हमने यहाँ पे कितना बचेगा हमारा 12 बच रहा है, अगेन 3 से हो जाएगा या सीधा 9 से कर देते कोई दिक्कत नहीं, तो यहाँ पे कितना बच गया हमारे पास 4। तो आप जब इसको अब सिंप्लीफाई करोगे, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, यहाँ पे लिखेंगे 45 11 इंटू 45, अपॉन में क्या करेंगे, अब इनका 4 इन दोनों का इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा 28। जब आप इन तीनों को आपस में इंटू करेंगे तो हमारा 2 2 इस तरीके से आंसर आएगा, अपॉन में आएगा 28 सेंटीमीटर स्क्वायर, और यही हो जाएगा हमारा आंसर। अब आप ये सिंपल कैलकुलेशन है, आप कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे आगे के क्वेश्चन, जब तक आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। तो मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में।